हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के हमारे नए क्लास में। इस क्लास में Bsc 2ndsemester वालों के लिए जो हमारा चैप्टर चल रहा था उसी को कंटिन्यू करेंगे। Differential equation हम आपको पढ़ा रहे थे और इस चैप्टर में दो मेथड हम आपको ऑलरेडी करा चुके हैं। तो जो बच्चे यहाँ पर नए जुड़े हुए हैं, इससे पिछली वाली क्लासेस में दो मेथड्स हम आपको पढ़ा चुके हैं। पहला मेथड हमने पढ़ा वेरिएबल और सेपरेबल और दूसरा मेथड हमने पढ़ा चेंज ऑफ वेरिएबल। ओके, आज का जो क्लास होगा वो होगा मेथड नंबर तीन, जिसका नाम है homogeneous equation. ठीक है, तो ये जो homogeneous equation है इसके बारे में हम पहले जानेंगे कि ये क्या होती है, फिर उस पर बेस्ड हम क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। ये आप इस homogeneous equation जो है ये आप ट्वेल्थ में भी पढ़कर आ चुके हैं, लेकिन वहाँ पर हिंदी में था, जो हिंदी मीडियम वाले बच्चे हैं। तो ट्वेल्थ में आपने homogeneous equation पढ़ी थी, उसमें पता आपको पढ़ा रखा होगा, वहाँ पर आपने समघाती नाम से पढ़ी होगी। क्या पढ़ी होगी? समघाती समीकरण। तो ये क्या होती है, तो चलिए क्लास को बताते हैं, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको इस तरीके से डाल लेना है method number third homogeneous equation. देखिए कुछ इस तरीके से होती है homogeneous equation. आपको क्या करना होगा, ये इस तरीके से Differential equation एक दे रखी है, d y over d x is equals to f one x y और एफ टू एक्स वाई। मतलब कि जो एफ वन यहाँ पर एक फंक्शन है और जो एक्स और वाई में है, ऐसे नीचे अपॉन में भी एक फंक्शन है जो एक्स और वाई में है। अपॉन में इसलिए लिखा है कि मतलब कि यहाँ पर देखिए x की पावर कितनी है वन, y की पावर कितनी है वन। ऐसे अगर आप नीचे देखेंगे तो जो फंक्शन एफ टू के वो भी एक्स वाई है, इसमें भी x की पावर कितनी है वन और y की पावर कितनी है वन। मतलब कि कहने का है कि जब भी आपको इस तरीके की फॉर्म मिलेगी, इस तरीके की कोई भी Differential equation मिलेगी जिसमें ऊपर और नीचे दोनों में ही पावर, क्या मतलब पावर जिनमें सेम होगी। मान लिया अगर ऊपर एक एक पावर चल रही है सारे टर्म में और नीचे में भी सब में एक एक पावर चल रही है टर्म में, तब आपका ये वाला मेथड लग जाएगा, मेथड नंबर थर्ड। ठीक है, तो अभी जब आप क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा किस हम पावर की बात कर रहे हैं। फिलहाल थोड़ा बहुत तो समझ में आ गया होगा कि जब ऊपर की पावर और नीचे की पावर दोनों ही पावर सारे टर्म में क्या होगी, सेम होगी, मतलब कि एक जैसी होगी, तब हम यूज करेंगे मेथड नंबर थ्री यानी homogeneous equation. अब देखिए यहाँ पर थोड़ा सा हमने सॉल्व भी किया है, इसको बना लिया है पहली समीकरण और बता दिया है कि जहां करके वेयर कि एफ वन एक्स वाई और F two x y are F H F, H F का वही यहाँ पर मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख दिया है, इसका मतलब है होमोजीनियस फंक्शन। मतलब जो ये एफ वन और एफ टू है ये होमोजीनियस फंक्शन है किसके, एक्स और वाई के, of the same degree is called homogeneous differential equation. मतलब कि वही बात जो भी हमने आपको बताई वही लिखी हुई है कि एफ वन और एफ टू क्या है, यहाँ पर एक्स वाई के फंक्शन है और साथ में अगर इनकी डिग्री सेम है दोनों की तो इसलिए ये क्या कहलाएंगे, homogeneous Differential equation. मतलब अब हम सवालों में जब सॉल्व करेंगे तो शॉर्ट में हम यूज करेंगे क्या, H D E. H D E का भाई मतलब क्या है, homogeneous Differential equation. ओके, अब हमने पहले टर्म में तो आपको यही बात पता करनी होगी क्वेश्चन में कि ये होमोजीनियस है कि नहीं, तो उसके लिए बता दिया कि पावर जो है या डिग्री जो है वो आपकी सेम होनी चाहिए। जब आपने ये देख लिया तो उसको बना लीजिएगा क्वेश्चन नंबर वन। अगला काम आपका क्या होगा कि अब आप वहाँ पर y की जगह पर we x put करेंगे। ये तो पढ़कर सेम बिल्कुल ऐसी मेथड हमारा ट्वेल्थ में भी होता है, ठीक है। सबसे पहला काम आप उसको dy upon D x दे रखा होगा, पावर सेम है, आपने पता कर ली कि ये क्या है, होमोजीनियस दे रखी है। अब क्या करेंगे, अब y की जगह पर vx put कर देंगे, ठीक है। अब इसका डिफरेंशियल कर देते हैं, डिफरेंशिएशन y का क्या हो जाएगा, dy over D x. ऐसे यहाँ पर दो फंक्शन है तो एक फर्स्ट और दूसरे को सेकंड मानेंगे। फर्स्ट सेकंड का नियम क्या होता है, पहले वाले को रोक लिया, ठीक है, मतलब जैसा लिखा है वैसे ही लिख दिया। x का डिफरेंशियल हो जाएगा तो मतलब x का डिफरेंशिएशन होगा तो कितना हो जाएगा वन, तो वन हमने लिखा नहीं है, फिर प्लस लगाते हैं, फिर x दूसरे वाले टर्म को रोकते हैं और फर्स्ट वाले टर्म का डिफरेंशिएशन कर देते हैं, तो v का क्या हो जाएगा dy over D x. कुल मिलाकर फर्स्ट और सेकंड का नियम यही होता है, पहले को रोको, दूसरे का डिफरेंशिएशन, फिर प्लस का निशान, फिर दूसरे वाले को रोक लो और फिर पहले वाले का डिफरेंशिएशन, ठीक है। ये सारी चीज़ें आप ट्वेल्थ में भी पढ़कर आए होंगे। अब यहाँ पर क्या करेंगे, आपने v बराबर यहाँ पर y बराबर vx put कर दिया, डिफरेंशिएशन भी कर दिया, दोनों वैल्यू उठाकर आपको पहली वाली समीकरण में रख देनी होगी। बस इतना सा काम करना है और ये क्वेश्चन आपके सॉल्व हो जाएंगे। केवल दो स्टेप आपको हमने बताए, फिर से एक बार बता देते हैं। पहली बात आपको पता करना होगा कि क्या ये होमोजीनियस फंक्शन है या नहीं है। बता दिया कैसे पता करेंगे कि डिग्री उनकी सेम होगी। फिर उसके बाद जब आपने पता कर लिया तब आप ये वाला v बराबर वाई एक्स, y बराबर we x put करेंगे, डिफरेंशिएशन कर देंगे, दोनों की वैल्यू उठाकर आप पहली समीकरण में रख देंगे, बस। फिर जैसे जैसे आप सॉल्व करते जाएंगे आपका आंसर मिल जाएगा। अब ये तो हमने टर्म बता दिया y के टर्म में। अब अगर हम इसका उल्टा कर दें कि अगर मान लिया dx over D Y हो, ठीक है, अभी तक तो y के टर्म में बताया था, x के रिस्पेक्ट में हो रहा था डिफरेंशिएशन, अगर इसका उल्टा हो गया तो कोई नहीं, उल्टा कर देते हैं। एच डी ई का मतलब Homogeneous Differential equation, ये किसके रिस्पेक्ट में हो रहा है, ये भाई y के रिस्पेक्ट में हो रहा है। तो जब आपका y के रिस्पेक्ट में होगा तब आप पुट करेंगे x बराबर we x. क्या पुट करेंगे, x बराबर we x. ऐसे याद भी रख सकते हैं कि अगर यहाँ पर y के रिस्पेक्ट में नीचे y है तो आप बराबर में v के संग y आएगा, ठीक है। अगर इसी तरीके से यहाँ पर देखें, यहाँ पर हम किसके रिस्पेक्ट में कर रहे थे, x के रिस्पेक्ट में, तो यहाँ पर आपका x किधर आएगा, ये v के पास आएगा। मतलब जिसके रिस्पेक्ट में होता है v के पास में वही आता है, इतना आप समझ लीजिए, ऐसे आपको याद रहेगा। तो दोनों कंडीशन हमने आपको बता दी है, x के रिस्पेक्ट में भी और y के रिस्पेक्ट में भी। बस अब चलिए सवालों की ओर चलते हैं और कैसे इनको सॉल्व करेंगे। देखिए पहला क्वेश्चन आपके सामने ये है, क्या दे रखा है कि पूरा क्वेश्चन ऊपर यहाँ पे नोट हमने नहीं किया लेकिन लिखकर आएगा सॉल्व दी Differential equation, और ये आपको दे रखी है। होमोजीनियस नहीं लिखकर आएगा, ये आपको खुद ही पहचानना होगा। अब यहाँ पर देखिए ये लिखा हुआ है X square plus Y square और होल ऑफ दे रखा है d y over d x is equals to x y. अब अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो होमोजीनियस के लिए हमने आपको बताया क्या, सबसे पहले d y over d x को एक साइड कर लीजिए, जब आप एक साइड करेंगे तो ये इसके नीचे पहुंच जाएगा। तो अगले टर्म में ये हमने बना लिया d y over d x is equals to x y upon में ये पहुंच जाएगा, तो हो जाएगा अपॉन में x square plus Y square. इसको बना लिया इक्वेशन नंबर वन। अब साफ साफ हमें दिख रहा है कि ये क्या है, Homogeneous Differential equation है, मतलब कि एच डी ई है। अब भाई हमें तो नहीं समझ में आया कैसे हुआ, तो देखिए ध्यान से अगर आप देखेंगे तो x की यहाँ पावर कितनी है वन, y की भी पावर कितनी है वन, लेकिन दोनों ये साथ में हैं, मतलब टोटल इनकी पावर कितनी हो जाएगी टू, टू हो जाएगी ना। अब नीचे देखते हैं, ये देखिए x की पावर कितनी है टू और y की पावर कितनी है टू, मतलब यहाँ की पावर भी टू ही है और इधर भी पावर टू ही है। अब आप सोचेंगे नहीं तो यहाँ तो पावर टू है, ये तो समझ में आ रहा है, लेकिन ये टू और टू तो फोर हो जाएगा। भाई ये मत करिएगा, हम यहाँ पर हर एक टर्म की बात कर रहे हैं, केवल आपको एक एक टर्म देखना है। अगर सारे टर्म की पावर सेम है तब आप ये नियम लगाएंगे। तो देखिए ये पूरा एक साथ है तो यहाँ पर पावर टू है, यहाँ पर भी पावर टू है, यहाँ पर भी पावर टू है, मतलब कुल मिलाकर ऊपर भी पावर टू नीचे भी पावर टू, यानी कि ये क्या है एच डी ई है। तो हमने लिख दिया कि ये क्या है, which is the homogeneous differential equation. अगर ये है तो आप क्या पुट करेंगे, वी वाई बराबर we x. क्यों? क्योंकि हम x के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो x कहाँ आएगा, v के पास ही आएगा। अब यहाँ पर हमने पहले ही क्या करा, v की वैल्यू निकाल ली, क्यों, आगे हमें ज़रूरत पड़ेगी तो हमने निकाल लिया। V की अगर वैल्यू निकालेंगे तो x इसके नीचे पहुंच जाएगा तो y अपॉन एक्स आ जाएगा, ठीक है। अभी आगे ज़रूरत पड़ेगी पुट करने के लिए, तभी हमने यहाँ पर पहले ही मान लिया है। अब आगे देखिए इसका डिफरेंशिएशन कर दिया, वही जो बताया y का dy over D x, फिर v को रोकेंगे x का वन प्लस लगाएंगे, x को रोकेंगे v का dv over D x. अब क्या करा, ये सारी वैल्यू उठाकर पहली वाली समीकरण में रख दी। देखिए dy upon D x की जगह ये पूरी वैल्यू पुट कर दी, आ गई पूरी वैल्यू। उसके बाद देखिए x जैसा है वैसे ही रहेगा, y की जगह पर हमने क्या माना है, ये देखिए y की जगह पर हमने माना है vx, तो भाई y की जगह पर vx रख दिया, x स्क्वायर ऐसे ही रहेगा, ऐसे ही y स्क्वायर, अब y स्क्वायर है तो v स्क्वायर एक्स स्क्वायर होगा। कुल मिलाकर हमने ये वैल्यू को पहले इक्वेशन में पुट किया है। अब नॉर्मली इसे हम सॉल्व कर लेंगे। यहाँ पर देखिए x और x ये टोटल क्या हो जाएगा, x स्क्वायर हो जाएगा, और नीचे भी x स्क्वायर चल रहा है। भाई यहाँ से अगर आप नीचे वाले टर्म से x स्क्वायर कॉमन लेंगे तो यहाँ क्या बचेगा, वन प्लस वी स्क्वायर, और ऊपर क्या चल रहा है एक्स स्क्वायर we, तो ये कैंसिल हो जाएंगे ना एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर, तो कुल मिलाकर क्या बचेगा, केवल इतना बचेगा v अपॉन में वन प्लस वी स्क्वायर, ठीक है, इतना समझ में आ गया। अब आगे देखिए जब ये वाला v हम इधर उठाकर लाएंगे तो ये माइनस का हो जाएगा, तो हमने इसी टर्म में ले आए, ये माइनस का हो गया। अब एलसीएम ले लीजिए, इसके नीचे कुछ नहीं है तो एक एलसीएम कैसे लेते हैं, आपस में इनकी मल्टीप्लाई करेंगे तो वन प्लस we square ही हो जाएगा। इसकी इधर मल्टीप्लाई कर दीजिए, इसकी इधर मल्टीप्लाई कर दीजिए तो क्या आ जाएगा, इसकी इधर करेंगे तो we, one की वी से करेंगे तो वी, बीच में क्या चल रहा है माइनस, फिर वन प्लस we square की आप मल्टीप्लाई कर दीजिए वी से, तो कुल मिलाकर डायरेक्ट यहाँ पर हमने वैल्यू लिख दी है। वन की वी से होगी तो वी, और we square की वी से होगी मल्टीप्लाई तो we cube आ जाएगा, वो भी माइनस का, क्योंकि प्लस और माइनस होता है माइनस। तो ये भी टर्म आपके समझ में आ गया होगा। नॉर्मली एलसीएम है भैया, छठे क्लास से सिखा दिया जाता है, ये तो आता ही होगा। अब we plus दोनों ही माइनस, एक प्लस का है एक माइनस का है, तो आपस में कैंसिल हो जाएगा, यानी कुल मिलाकर हमारा ये टर्म इतना बचा। अब हम वही मेथड लगाएंगे जो हमने पढ़ा था मेथड नंबर फर्स्ट में। क्या पढ़ा था, वेरिएबल एंड सेपरेबल। देखिए वेरिएबल सेपरेबल पूरे चैप्टर में काम आएगा, इसीलिए हमने इसको पहले ही पढ़ा दिया। कर देते हैं। वेरिएबल सेपरेबल का मतलब क्या है, डी एक्स वाले एक तरफ, डी वाई वाले एक तरफ, भाई यही तो हमने बताया था। लेकिन यहाँ y है ही नहीं, क्या है, dv है। मतलब जो भी दो चीज़ें दे रखी हैं, दो वेरिएबल जो दे रखे हैं उनको अलग अलग कर लीजिए। यहाँ पर देखिए x है, ये x है, ये y है, ये y है, मतलब कुल मिलाकर ये टोटल आपको इतने में y दिख रहा है, बाकी सारा x दिख रहा है। तो कोई बात नहीं है, इसमें हम कर देते हैं क्रॉस मल्टीप्लाई। क्या कर देंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई। कैसे करा, ये इधर पूरा जाएगा तो one plus v square d v हो जाएगा, ये नीचे इसके आ जाएगा, ठीक है। अब हमने क्या किया, माइनस के निशान को उधर ही रखा, माइनस जो चल रहा है वो वैसे ही रहा, ये डी एक्स ऊपर जाएगा और एक्स इसके नीचे आ जाएगा। देखिए कितनी आसान तरीके से वी वाला अलग हो गया, एक्स वाला अलग हो गया। अब हमने इसी टर्म में इंटीग्रेशन भी कर दिया। अगर आपके ना समझ में आए तो भाई अगली लाइन में सब में इंटीग्रेशन लगा लीजिएगा। तो देखिए यहाँ पर जब आपको पता ही है, जब भी हम इंटीग्रेशन करते हैं तो एक कांस्टेंट भी जोड़ते हैं, तो कांस्टेंट हमने यहाँ पर सी नहीं जोड़ा, क्या जोड़ दिया, लॉग सी। क्यों जोड़ा, तो भाई इसका भी कारण है, क्योंकि जब आप इसका इंटीग्रेशन करेंगे वन अपॉन एक्स का, तो वन अपॉन एक्स का इंटीग्रेशन होता है लॉग एक्स, तो लॉग आ रहा है ना, तो लॉग के टर्म में जब भी आपको कोई चीज़ दिखे तो आप वहाँ पर कांस्टेंट में लॉग सी ही जोड़ें, ठीक है, ताकि फॉर्मूला आगे जाकर बन जाए। तो हमने क्या करेंगे, वन अपॉन एक्स का बता दिया, लॉग एक्स होता है, माइनस चल रहा है, माइनस लगा दिया और कांस्टेंट जोड़ दिया लॉग सी। अब इधर भी देख लेते हैं, तो इधर भी ज़्यादा कुछ नहीं किया है, ये पहले we cube one के संग आ गया, फिर वी स्क्वायर अपॉन में we cube, मतलब इसको ब्रेक कर लिया, पहले इस, इस तरीके से टूट जाएगा तो ये आ गया, फिर ये ऐसे टूटेगा, तो जब ऊपर we square है नीचे we cube है तो आपस में कैंसिल हो गए, केवल नीचे एक वी बचेगा। तो ये वाला टर्म इतना हार्ड नहीं है, समझ में तो आ ही गया होगा। फिर ये फॉर्मूला आपने पढ़ा होगा एक्स की पावर एन का, ठीक है।
इंटीग्रेशन में पढ़ा होगा, तो क्या होता है x n plus one upon में एन प्लस वन, यही तो फॉर्मूला होता है एक्स की पावर एन का इंटीग्रेशन। तो यहाँ पर वही किया है, जब v ऊपर जाएगा तो v की पावर माइनस थ्री हो जाएगा, तो इसमें एक जोड़ दीजिए और यही पूरी पावर नीचे भी आ जाएगी। तो यही हमने डायरेक्ट यहाँ पर लिखा हुआ है। अब क्या करेंगे, वन अपॉन we का फिर से लॉग we. अब ये आपने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा, लॉग एम अपॉन एन का क्या होता है, लॉग एम माइनस में लॉग एन, मतलब कि जब आप अपॉन में लिखते हैं लॉग में तो वो क्या होता है एम माइनस एन, यही तो होता है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये लॉग एम है, क्या है लॉग एम माइनस का लॉग एन, तो ये टूट जाएगा लॉग एम अपॉन में एन, ऐसे तो टूटेगा, तो मतलब एम वाले को ऊपर एन वाले को नीचे, तो ये लॉग एम अपॉन एन का फॉर्मूला टूट गया। अब हमने क्या किया, इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए, बेसिकली बहुत आसानी तरीके से किया है। इसको सॉल्व करेंगे तो one upon two v square आ गया, बराबर का निशान लगाया, क्यों, क्योंकि लॉग ये है लॉग ये, तो इसको भी लॉग के पास भेज दिया। जब इसको लॉग के पास भेजेंगे तो इधर वाला टर्म तो यही रहेगा, ये उधर जाके माइनस का हो जाएगा। अब फिर एक फॉर्मूला वही जो अभी हमने बताया लॉग एम अपॉन एन का, तो लॉग ये पूरा हो गया एम, इसके नीचे अपॉन में आएगा एन, यानी कि इसको हमने अपॉन में ना लिख के, क्योंकि यहाँ पर तीन यहाँ पर चल रही है भिन्न, तो यहाँ पर हमने इस तरीके से लिख दिया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसको और सॉल्व कर लेते हैं। क्या किया, v चल रहा है और हमने क्या माना था y बराबर we x, तो v की जगह पर आपको वैल्यू पुट करनी पड़ेगी, क्या y अपॉन में x, ये इधर आएगा तो y अपॉन में x, तो इसीलिए हमने वैल्यू पहले ही निकाल ली थी, तो वैल्यू पुट कर दी। देखिए v की जगह पर यहाँ पर आप क्या पुट करेंगे, y अपॉन में x, तो x ऊपर चला जाएगा तो हो जाएगा x अपॉन में y, स्क्वायर चल रहा है तो स्क्वायर लगा दिया। ऐसे यहाँ पर वैल्यू पुट करेंगे तो यहाँ पर x x कैंसिल हो जाएगा, केवल क्या बचेगा यहाँ पर c अपॉन वाई ही बचेगा। अब क्या किया, आपने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा, ये आप चाहें तो यहाँ तक भी छोड़ सकते हैं, लेकिन अभी हम एक फॉर्मूला आपको बताते हैं। क्या पढ़ा होगा आपने, e की पावर लॉग ए बराबर ए, ये फॉर्मूला पढ़ा है ना। तो इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग क्या होता है, अगर जो भी इधर चलता है वो ई की पावर में चला जाता है, मतलब अगर यहाँ पर लॉग चल रहा होगा तो वो ई की पावर में चला जाएगा। तो कुल मिलाकर ये देखिए ये लॉग चल रहा है, तो जब ये इधर पहुंचेगा तो वो ई की पावर में पहुंच जाएगा। तो देखिए यहाँ पर हमने वही किया है, बाकी सारी चीज़ें वही हैं, बस सी अपॉन वाई ऐसे ही रहने दिया। लॉग जब इधर पहुंचेगा तो ये इस पूरी चीज़ को ऊपर पहुंचा देगा पावर में, किसकी पावर में, ई की पावर में। तो देखिए इसको ई की पावर में पहुंचा दिया, फिर वाई को हम इधर ले आए तो फाइनली हमारा c is equals to आ गया वाई ई की पावर में minus x square upon two y square, ठीक है। तो ये सवाल पहला है, इसको अच्छे से समझ लीजिए, कुछ नहीं किया है, बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं है। सबसे पहले आपको d y upon d x में फॉर्म निकाल लेनी है। अगर आपने पहचान लिया कि सभी की पावर सेम है, मतलब एक जैसी पावर है ऊपर भी नीचे भी, तो ये हो जाएगा Homogeneous Differential equation. फिर आप पुट करेंगे y बराबर we x, उसका डिफरेंशियल कर, डिफरेंशिएशन करके उन वैल्यू को पुट कर दीजिए वन में, फिर वन में पुट करेंगे, आप इनको सॉल्व करेंगे, वेरिएबल सेपरेबल करेंगे और आपका आंसर आ जाएगा। इसी तरीके से देखिए अगला क्वेश्चन भी है, इसे आप लगाने की कोशिश करिएगा। थोड़ा हम आपको बता देते हैं, फिलहाल तो पीडीएफ में ही आपको ये पूरा मिल जाएगा। क्या किया, इसको भी dy upon D x की फॉर्म में मिला लगा लेते हैं। अब यहाँ पर एक बात याद रखिएगा, जब आपका सवाल dy upon D x से ना बने, ना आपसे वेरिएबल सेपरेबल ना हो रहा हो, आपसे फंस जाए सवाल, तब आप उसको ट्राई करिएगा d x upon d y से लगाने के लिए, तो वो सवाल भी हम आगे आपको बता देंगे। फिलहाल इसे समझ लीजिए, इसमें भी dy upon D x निकालेंगे, तो इस वाले टर्म को हमने ऐसे रखा, ये हमने उधर पहुंचा दिया, इस वाले टर्म को उधर पहुंचा दिया, तो ये किसका हो जाएगा, माइनस का, माइनस का हो गया। माइनस जब अंदर जाएगा तो ये हो जाएगा माइनस का, ये हो जाएगा प्लस का, तो हमने इसे इस तरीके से लिख लिया। टू एक्स वाई इसके नीचे ले आए, मतलब कुल मिलाकर हम ये dy upon D x की फॉर्म बना ली। अब यहाँ पर पावर देखिए टू है, एक्स की पावर कितनी है टू, अब नीचे टोटल की पावर कितनी है टू, मतलब कुल मिलाकर सबकी पावर टू ही है, या कह सकते हैं सबकी डिग्री टू है, तो ये क्या कहलाएगी एच डी ई, मतलब कि Homogeneous Differential equation. जब ये है एक्स के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो क्या मानेंगे हम, y बराबर we x. फिर वही इंटीग्रेशन, इन सारी वैल्यू को यहाँ पर जाकर हमने पुट कर दिया है, बेसिकली कैलकुलेशन करी है, वेरिएबल सेपरेबल कर दिया है, और ये देखिए आपका इसमें भी आंसर आ गया। बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं है, ये सारी चीज़ें देखिए सेम वही चीज़ें चल रही हैं जो अभी हमने आपको पहले क्वेश्चन में बताई। यहाँ पर ये याद रखिएगा कि ये वाली चीज़ को हमने कैसे सॉल्व किया, बस हम आपको ये बता देते हैं। देखिए या पूरे इस चीज़ को हमने कैसे सॉल्व किया, ऊपर चल रहा है टू वी डी वी और अपॉन में चल रहा है वी स्क्वायर प्लस वन। तो भाई जब आप नीचे वाले को टी मानेंगे, ठीक है, टी मान लीजिए, तो ये आ जाएगा टू वी डी वी, क्योंकि वन का तो जीरो ही हो जाएगा डी टी। तो देखिए पूरी वैल्यू हमारी बन गई किसके बराबर, डी टी के बराबर। तो मतलब कि आप पूरे को हटाकर डी टी लिख सकते हैं और अपॉन में ये नीचे वाले को क्या माना टी, मतलब कुल मिलाकर नीचे वाले को टी मानने पर आपका ऊपर वाला डी टी बन गया है। और वन अपॉन टी का इंटीग्रेशन क्या होता है, लॉग टी होता है। अब टी को आपने क्या माना था, अब टी नहीं लिखेंगे, टी को आपने माना था वी स्क्वायर प्लस वन, ठीक है। तो यही चीज़ हमने यहाँ पर डायरेक्ट लिखी हुई है, आप चाहें तो यहाँ पर पुट करके साइड में नोट भी कर सकते हैं अगर आपको ये चीज़ें नहीं पता है, ठीक है। बाकी सारी कोई ज़्यादा वो चीज़ें नहीं है, बिल्कुल वैसी चीज़ें बिल्कुल वैसे ही है सवाल जैसे हमने पहला आपको समझाया। लॉग से लॉग यहाँ पर कैंसिल हो जाएगा, ये वैल्यू आ जाएगी पूरी। यहाँ पर क्या करेंगे, वी स्क्वायर की वैल्यू पुट कर देंगे, वाई स्क्वायर अपॉन में एक्स स्क्वायर। फिर यहाँ पर एलसीएम लेके यहाँ पर एक्स भी कैंसिल हो जाएगा, कुल मिलाकर आपका आ जाएगा x square plus y square is equals to c x. इसी तरीके से ये देखिए, ये थोड़ा सा अलग क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में अगर आप देखेंगे ये पूरा क्वेश्चन है, ठीक है, इसमें आपको क्या करना होगा, यहाँ पर भी आपको dy upon D x ही बनाना होगा। लेकिन अब आप इसे कैसे बनाएंगे, कोशिश करिए बनाने की। इसमें थोड़ी सी एक ट्रिक है, क्या ट्रिक है कि आपको डिवाइड करना पड़ेगा पूरी क्वेश्चन में x dx से। भाई हमने इसी से क्यों डिवाइड करा, तो भाई यहाँ पर आप रटके तो जाएंगे नहीं पेपर में कि हाँ ये वाला क्वेश्चन होगा और इस क्वेश्चन में हम एक्स डी एक्स पुट करेंगे, तो तरीका जान लीजिए, क्योंकि मेन जो चीज़ है वो मेथड ही है। मेथड समझ लीजिए, फिर कोई भी क्वेश्चन आए आप उनको लगा सकते हैं। देखिए यहाँ पर कॉस के एंगल में क्या चल रहा है, वाई अपॉन एक्स, क्या चल रहा है, वाई अपॉन एक्स। इधर भी देख लीजिए साइन के भी एंगल में वही चल रहा है जो कॉस के एंगल में चल रहा है, वाई अपॉन एक्स। अब यहाँ पर क्या करेंगे, ब्रैकेट में ध्यान से देखिए क्या लिखा हुआ है, वाई डी एक्स प्लस का एक्स डी वाई। इधर भी क्या रखा है, एक्स डी वाई माइनस का वाई डी एक्स। अगर आप इसमें पूरे में डिवाइड कर देते हैं, यहाँ पर चलिए डिवाइड कर देते हैं एक्स डी एक्स से, ठीक है, यहाँ पर भी डिवाइड कर दिया हमने एक्स डी एक्स से, कहाँ कर रहे हैं भैया, अंदर कर रहे हैं, ठीक है, यहाँ पर इस तरीके से डिवाइड जब करेंगे तो यहाँ पर देखिए एक्स आ जाएगा और डी एक्स से डी एक्स ये वाला टर्म कैंसिल हो जाएगा। देखिए इस तरीके से आएगा, एक बार बता देते हैं, वाई डी एक्स प्लस का एक्स डी वाई, ठीक है, यहाँ पर भी आएगा एक्स डी एक्स और इधर भी आएगा एक्स डी एक्स, ऐसे तो आएगा जब इसके पूरे के नीचे जाएगा। यहाँ पर डी एक्स से डी एक्स कैंसिल हो जाएगा, एक्स से एक्स कैंसिल हो जाएगा, तो हमारा यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर आ जाएगा y अपॉन में x प्लस का हो जाएगा dy अपॉन में dx। इस लाइन को बड़े ध्यान से देख लीजिए, यही काम हम इधर भी करेंगे। जब डिवाइड करेंगे x dx से तो फिर x से x कैंसिल, तो क्या आ जाएगा dy upon d x, minus लगाया, यहाँ पर dx से dx कैंसिल और y अपॉन एक्स आ जाएगा, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि आपको ब्रैकेट में वही चीज़ बनानी पड़ेगी जो एंगल में चल रही है। देखिए y अपॉन एक्स बन गया, यहाँ पर भी y अपॉन एक्स बन गया, साथ में dy upon d x भी बन गया, ठीक है। तो इसीलिए हमने x dx पुट किया है। अगर बाई चांस यहाँ पर एक्स वाई आ जाता तो आप क्या करते, तो आपको ऐसी किसी से गुणा करनी पड़ती, किससे मतलब भाग करनी पड़ती, डिवाइड करना पड़ता, जिससे हमारा ब्रैकेट के अंदर भी x अपॉन वाई बन जाए, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखिएगा, ब्रैकेट के बाद जो एंगल चल रहा है, क्या चल रहा है, एंगल, एंगल क्या चल रहा है, वाई अपॉन एक्स। तो इसी वजह से हमने एक्स और डी एक्स से मल्टीप्लाई करा ताकि ब्रैकेट के अंदर भी हमारा y अपॉन एक्स बन जाए, ठीक है। तो इस तरीके से आपको समझना है, बाकी बस इसी पूरे सवाल को आप वैसे लगाएंगे, बस यही ट्रिक थी कि आप डिवाइड करने का नियम समझ जाएं कि किस तरीके से हम डिवाइड करेंगे। तो कर दिया, तो ये वाला स्टेप तो हमने आपको अभी समझा ही दिया कैसे आएगा। अब हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर दी, ये आपस में अंदर इनकी मल्टीप्लाई हो जाएगी, इसकी आपस में मल्टीप्लाई हो जाएगी। फिर ये देखिए अगले स्टेप में हम क्या, यहाँ से आपको dy upon D x का मान निकालना पड़ेगा। कैसे करेंगे, तो ये दे रखा है dy over d x, एक ये दे रखा है, तो इसको एक साइड कर लेंगे। कैसे करेंगे, इसको उधर पहुंचाएंगे तो ये माइनस का हो जाएगा, ये माइनस का है, जब ये इधर आएगा तो ये प्लस का हो जाएगा। तो अगले स्टेप में ये लाइन हमने आपको लिख कर दिखा दी। यहाँ से dy over d x हमने कॉमन ले लिया। जब dy upon D x की वैल्यू आप निकालेंगे तो ये टोटल इसके नीचे अपॉन में पड़ जाएगी, क्योंकि मल्टीप्लाई में है, अपॉन में डिवाइड में आ जाएगी। अब सभी की पावर आप देख लीजिए, सभी की पावर आपको सेम ही दिखेगी, वन ही है, तो कुल मिलाकर ये क्या हो जाएगी, Homogeneous Differential equation. फिर आप पुट कर देंगे y बराबर we x, फिर वही सारी चीज़ें हैं। आप यहाँ पर भी डिफ्रेंशिएशन करेंगे, वैल्यूज़ को उठाकर पहले इक्वेशन में पुट कर देंगे। यहाँ पर देखिए dy upon D x की वैल्यू ये पुट कर दी। अब यहाँ पर देखिए ये दे रखा है y अपॉन में x, तो y अपॉन में x की वैल्यू क्या है, v, तो डायरेक्ट v रख दी। यहाँ पर भी v आ जाएगा, ये भी v आ जाएगा, मतलब जहाँ जहाँ पर y अपॉन एक्स है वहाँ वहाँ पर क्या आ जाएगा, v आ जाएगा, क्योंकि ये हमने यहाँ से निकाल लिया। कहाँ से निकाल लिया, y बराबर we x से। फिर इसको क्या किया, सॉल्व कर लिया। कैसे सॉल्व किया, ये भी बहुत आसान है। पहले v के अंदर मल्टीप्लाई कर दी, फिर ये वाले v को उधर ले आए तो माइनस का हो गया, एलसीएम ले लिए तो कुल मिलाकर हमारा ये बन गया। अब वेरिएबल सेपरेबल कर लेंगे, मतलब कुल मिलाकर क्रॉस मल्टीप्लाई करी है। यहाँ पर ये वाले टर्म नीचे आ जाएंगे, ये वाले ऊपर चले जाएंगे और x वाले जो हैं वो इधर आ जाएंगे, तो कुल मिलाकर आपका ये बनेगा टर्म। यहाँ पर इंटीग्रेशन भी हम कर रहे हैं तो साथ में लॉग सी भी जोड़ दिया है। टू आप इधर ही रहने दीजिएगा, तो टू हमने इधर ही रहने दिया। अब इसका हम क्या कर देंगे, इंटीग्रेशन कर देंगे। तो इंटीग्रेशन करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर देखिए क्या करेंगे, जब आप नीचे वाले को मानेंगे टी, क्या मानेंगे टी, हमने साइड में देखिए लिख कर भी बता दिया है ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। जब नीचे वाले को टी मानेंगे, डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो ऊपर वाली पूरी क्वांटिटी आपको मिल जाएगी माइनस के डी टी में, यानी कुल मिलाकर आप पूरे इसकी जगह पर क्या लिख सकते हैं, देखिए पूरे इस पूरी क्वांटिटी की जगह क्या लिख सकते हैं, माइनस का डी टी, और अपॉन में तो टी हो गई क्योंकि हमने इसको माना है। इंटीग्रेशन कर दीजिए, वन अपॉन टी का क्या होता है, लॉग टी, लेकिन टी नहीं लिखेंगे, टी की जगह पर आपने क्या माना है, we cos we, ठीक है। तो ये छोटी छोटी सी चीज़ें जो आप पहले ही पढ़कर आए होंगे, आपको पता होगी। फिर वन अपॉन एक्स का लॉग एक्स टू जैसा चल रहा है वैसे ही है, और प्लस में लॉग सी वो भी वैसे ही है, ठीक है। अब क्या करेंगे, आपने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा लॉग में, लॉग एम की पावर एन का क्या होता है, एन लॉग एम, यही तो होता है, मतलब कि ये एन आगे आ जाता है। तो ये देखिए एन की जगह पर यहाँ पर टू है, ठीक है, फिर लॉग है, m की जगह पर यहाँ पर क्या है, x है। तो इस चीज़ को हम क्या ऐसे नहीं लिख सकते, लॉग एक्स स्क्वायर ऐसे भी तो लिख सकते हैं। M का काम यहाँ पर x कर रहा है और n का काम यहाँ पर टू कर रहा है, ठीक है। तो क्या किया, केवल टू को ऊपर पहुँचा दिया, ये देखिए इस वाले टर्म में। फिर क्या किया, फिर लॉग m इंटू एन आपका इसने इसका भी फॉर्मूला आपने पढ़ा होगा, एम एन का क्या होता है, जब भी जो log m plus log n, ठीक है। तो जिस तरीके से जब लॉग एम प्लस एन होता है तो उनको हम इंटू में लिख लेते हैं, मल्टीप्लाई में, तो मल्टीप्लाई में लिख लिया। फिर दोनों तरफ लॉग था, इनको कैंसिल कर दिया। यहाँ पर भी वही चीज़ है, माइनस ये जब ऊपर जाएगा तो कुछ इस तरीके से आएगा, we cos we की होल ऑफ माइनस वन आएगा पावर में। तो जब आप इसको नीचे लेकर आएंगे तो one upon v cos v हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम नीचे ले आए क्यों, क्योंकि पावर माइनस में थी, तो पावर माइनस में होगी, जब वो नीचे आएगी तो प्लस की हो जाएगी। तो ये आपका टर्म बन जाएगा, लॉग से लॉग कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर v की वैल्यू पुट कर देंगे y अपॉन एक्स, जब ये x ऊपर जाएगा तो ये उल्टा हो जाएगा x अपॉन वाई। तो डायरेक्ट वैल्यू को पुट किया है बस, और ज़्यादा कुछ किया नहीं है। यहाँ पर ये y x अपॉन वाई को उधर पहुंचा दिया, यानी फाइनली आपको आंसर मिल गया है sec y upon x is equals to c x y. बहुत आसान ये क्वेश्चन है, बस अब आपको समझना है किस तरीके से सॉल्व करेंगे। अब जैसे यही क्वेश्चन देख लीजिए, यहाँ पर भी आपको d y upon d x ही बनाना पड़ेगा, लेकिन यहाँ पर भी छोटी सी एक ट्रिक है।
ये देखिए इतनी देर से जो हम आपको फॉर्मूला बता रहे हैं log m minus log n का क्या होता है, log m upon n होता है। तो बस आपको log y minus log x को क्या करना है, log y upon x कर देना है, क्योंकि ये फॉर्मूला हम पहले ही जानते हैं बस। और इस सवाल में और कुछ भी खास नहीं है। x को नीचे ले आए तो ये देखिए फिर वही चीज़ है, सारी सबकी डिग्री वन है तो ये Homogeneous Differential equation है, y बराबर we x put कर दिया। यहाँ से देखिए वैल्यू निकाल ली v की, क्योंकि यहाँ पर हमें ज़रूरत पड़ेगी इसलिए डिफ्रेंशिएशन कर दिया, वैल्यू को पुट कर दिया पहले समीकरण में जाके, वही डिफरेंशियल वही हमने वेरिएबल सेपरेबल किया है। देखिए बिल्कुल साफ साफ सब कुछ लिखा है, आपको समझ में आ जाएगा। अब ये देख लीजिए इतनी देर से हम आपको dy upon D x से सवाल हमने आपको बता दिए। अब एक सवाल हम इस पर भी बेस्ड देख लेते हैं d x over d y पर, कि अगर हमने आपको बता भी दिया था कि अगर कोई सवाल x के रिस्पेक्ट में करने से नहीं लग रहा है तब आप लगाएंगे y के रिस्पेक्ट में करने से, हो सकता है तब लग जाए। तो देखिए इसको भी सॉल्व करके देख लेते हैं। ये पूरा क्वेश्चन है, यहाँ से अगर आप वैल्यू निकालेंगे किसकी, dy upon D x की, भाई निकाल लीजिए, कैसे निकालेंगे, ये वाला पूरा उधर जाएगा, फिर क्या करेंगे इसको हम नीचे ले आएंगे dx को। तो कुल मिलाकर आपको क्या करना है, dy upon D x से अगर इस सवाल को लगाएंगे तो भाई आपका ये सवाल लगेगा ही नहीं, आपका इंटीग्रेशन कहीं ना कहीं रुक जाएगा, आप समस्या में आ जाएंगे। तो कुल मिलाकर ये सवाल dy upon D x से नहीं लगाएगा। तो इसीलिए अब हम क्या करेंगे, d x upon d y के बेस पर इस सवाल को लगाते हैं। कैसे लगाएंगे, तो पहली बात आप इसको डिवाइड कर दीजिए dy से, तो भाई यहाँ पर जब डिवाइड होगा तो ऐसे आ जाएगा, ठीक है। फिर जब यहाँ पर अगर डिवाइड होगा तो dy से dy cancel हो जाएगा, कुल मिलाकर आपका ये वाला टर्म बन जाएगा। यहाँ से आप इसकी वैल्यू निकाल लेंगे, ये जब इसके नीचे पहुँच जाएगा तो देख लीजिए सबकी डिग्री वन है, इसको बना लिया इक्वेशन नंबर वन। जब हम y के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो y किसके संग चलेगा, v के ही संग चलेगा, यानी हम पुट करेंगे x बराबर we x, ठीक है। फिर वही चीज़ है, डिफरेंशिएशन किया है, वैल्यू उठाकर हमने पहली समीकरण में रख दी है। यहाँ पर देखिए स्टार्टिंग की जो ये लाइंस थी ये वाली, बस यही इस, इस सवाल की खासियत बस यही लाइन है, बाकी सारा प्रोसेस वही है जो अभी हम आपको स्टार्टिंग से बताते हुए आ रहे हैं, वही सारी चीज़ें। वैल्यूज़ को हमने पुट किया, यहाँ पर जाकर v जब हमारा यहाँ पर आया तो हमने एलसीएम ले लिया, ठीक है। पहले क्या किया, v को इधर ले आया तो माइनस का हो गया, फिर वही चीज़ है एलसीएम लिया, सॉल्व किया, कैंसिल, ये चीज़ें हो गई और कुल मिलाकर हमने वेरिएबल सेपरेबल कर लिया। फिर वही किया, ये इधर पहुंचेगा, ये इसके नीचे पहुंचेगा और y अपॉन में dy जब इधर आएगा तो dy upon में v हो जाएगा। इंटीग्रेशन कर दिया। अब जब इस वाले टर्म में भी वही चीज़ है, जब आप नीचे वाले को t मानेंगे ऊपर वाला बन जाएगा। पूरे सवाल बिल्कुल सॉल्व, बिल्कुल एक एक लाइन आपके सामने सॉल्व है।
अब क्या करना होगा, लास्ट में जब आपका सॉल्व हो जाए लॉग से लॉग कैंसिल हो जाएगा, v की वैल्यू आप पुट कर देंगे यहाँ पर क्या, x अपॉन वाई, ठीक है। तो इस तरीके से आपका जो क्वेश्चन है पूरी तरीके से सॉल्व हो जाएगा। यहाँ पर जब आप एलसीएम लेंगे y का तो ये y इधर पहुँच जाएगा और साथ में y, y से y कैंसिल हो जाएगा। यानी यहाँ पर आप चाहें तो यहाँ तक भी इस सवाल को छोड़ सकते हैं, लेकिन हमें दिख रहा है y इधर भी है y इधर भी है तो कैंसिल कर सकते हैं। लेकिन कैंसिल कैसे करेंगे, जब ये y इधर पहुँच जाएगा तो इस तरीके से आ जाएगा, ठीक है, बराबर में c, तब ये y और y कैंसिल हो जाएंगे। तो ये लाइन भी हमने आपको समझा दी है। इस क्लास में इतना ही रखते हैं। आशा करते हैं कि आपको आज का जो क्लास है वो पसंद आया होगा, पूरा टॉपिक आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से Homogeneous Differential equation के हम क्वेश्चंस को लगाते हैं। एक बार फिर से बता देते हैं, सबसे पहले आपको यही जानना होगा इन सवालों को लगाने के लिए कि हमारी जो डिग्री है वो सेम है कि नहीं। जब डिग्री सेम होगी तभी आप पुट करेंगे y बराबर we x या x बराबर वी वाई, ठीक है। ये चीज़ का ध्यान रखिएगा, तभी आपके सवाल लग जाएंगे। फिर आप वेरिएबल सेपरेबल करके इंटीग्रेशन कर देंगे और आपके इसके सवाल लग जाएंगे। तो I hope इस क्लास को काफ़ी अच्छे से समझा पाए होंगे। कैसी लगी क्लास कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ में इसकी जो पीडीएफ है वो आपको मिल जाएगी Telegram पर, तो अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो सर्च कर लीजिएगा जाके Depthstudy, आपको चैनल मिल जाएगा, वहीं पर इसके नोट्स को अभी हम प्रोवाइड कर देंगे। तो इस क्लास में इतने ही रखते हैं। कैसे लगी वीडियो लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा। इस क्लास में इतने ही, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।